Good morning प्यारे बच्चो कैसे हो आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप काफी अच्छे होंगे प्यारे बच्चो 12 क्लास NCRT Mathematics की अभी तक हमने 3 exercise 1.3 तक with introduction complete कर ली है और उम्मीद करता हूँ कि आपने उन exercise से जो भी आपको क्लासिस दी गई है उनसे आपने कुछ न कुछ जरूर सीका होगा आज हम exercise 1.4 का introduction पढ़ने वाले हैं आज हम समझने वाले हैं कि exercise 1.4 में क्या आएगा किस तरह के questions exercise 1.4 में होंगे और हम उनको easily कैसे solve कर पाएगे हमारी functions पर डिपेंड थी और जो हमारी तीसरी exercise थी वो relation और functions के combinations पर डिपेंड थी वहाँ पर हमने फ़लनों का संयोजन पढ़ा था ठीक है तो आपको उन तीन exercise पर अच्छी कमांड करनी है अब इसी chapter relations and functions के अंदर संबंदेवन फ़लन के अंदर हम एक new topic पढ़ने वाले है exercise 1.4 के introduction के रूप में उसका नाम है binary operations जिसको हम द्वी आधारी संकिरिया कहते हैं इसका कुछ पार्ट हमने पहले भी पढ़ा है लेकिन हमें नहीं पता था कि ये binary operation है चलिए इसके बारे में हम कुछ discuss कर लेते हैं यहां पर मैंने कुछ topic लिखे हैं इन topic के बारे में भी हम discuss करेंगे लेकिन उससे पहले समझ लेते हैं कि binary operation क्या होता है जो आज का हमारा topic है देखिए अगर मैं आपको ये बोलू कि 2 प्लस 3 प्लस 5 कितना होता है 2 प्लस 3 प्लस 5 कितना होता है तो आप answer दोगे 10 होता है यह answer करोगे न आप अब देखे मैं बताता हूँ आपने answer कैसे किया होगा आपने यह ऐसा किया होगा 2 प्लस 3 प्लस 5 यह हो सकता है आपने ऐसा किया हो 2 प्लस 5 और प्लस 3 ऐसा हो सकता है न यहापे आपके सामने एक छो प्रिला है 10 लेकिन हम तीनो नमबर को एक साथ add नहीं कर सकते पहले हमने टू प्री तृ किया वह और फिर जा कि हमने फाइव इस में एड किया द्वी का मतलब 2, आधार का मतलब उसका base, ठीक है, 2 के बीच में काम करेगा, संकिरिया मतलब operation कुछ symbol, जैसे संकिरिया क्या होती है, plus, minus, multiply, divide, ठीक है, अभी तक हम ये संकिरिया पढ़ते आए हैं, ये हम operator बोल सकते हैं उनको, देखो जो चार sign है, इनका use term करते हैं, लेकिन इ कारे में हमें नहीं पता होगा, कि वो actual में है क्या, क्योंकि उसके proper definition दी गई होगी, कि इसका मतलब क्या है, या किसी और, जो भी particular हमें, एक symbol दिया होगा, उसका मतलब हमें समझा दिया होगा, हमें वो याद नहीं करना है, अब देखें कैसे, जैसे star, star का मतलब कुछ भी define क कर सकते है, जैसे इस तरह का symbol भी हो सकता है, या इस तरह का symbol हो सकता है, ठीक है, या इस तरह का symbol हो सकता है, मतलब कुछ भी आपको इस तरह की संकिर्याएं मिलेंगी, ठीक है, जैसे अगर आपको ये बता दिया जाता है, कि a star b equal to a plus b plus 2, A star B equal to A plus B plus 2 आपको यह बता दिया गया है हो सकता था यहां पर कोई भी आप symbol ले लो इस तरह का symbol ले लो पलस 2B plus 3 ठीक है यह आपको कुछ भी मिल सकता है मतलब यह याद रखने वाली कोई बात इसमें नहीं है अब हम समझ लेते हैं binary operation क्या होता है देखो यह A कोई element है और यह real number है A कोई element क्या है real number फिर यह कोई दूसरा element B है और यह भी real number है यह भी real number है तब अगर A star B अगर A star B B real number हो ठीक है ध्यान से समझो इसमें कोई भी ज़्यादा difficulty वाली बात है नहीं है अभी आपको क्या समझाया गया है A कोई element है real number फिर B कोई दूसरा element है real number हमने दोनों number के बीच में कुछ operation लगाया हो सकता है यह plus minus multiplied divide या कोई और संबंद बताता हो ठीक है ना A और B के बीच में कुछ special संबंद बताता हो तो जो A star B है वो भी real number होना चाहिए हम लिखी लेते हैं यहापे यदि A belongs to R B belongs to R then A star B belongs to R तब star एक द्वियाधारी संकिरिया है ठीक है इसको थोड़ा आसान लेंग्वेज में समझते हैं किस तरीके से सपोज हमारे पास यह two कोई element है और यह belong करता है natural number में फिर यह three कोई element है यह भी belong करता है natural number में यह भी natural number में belong करता है और definition दी गई है कि A star B equal to क्या है A plus B ठीक है ना A star B equal to A plus B दिया गया है तो आप यहापे A और B के value put करो 2 star 3 2 star 3 equal to 2 plus 3 तो 2 plus 3 कितना होगा 5 अब 5 चेक करके बताओ natural number में belong कर रहा है या नहीं कर रहा natural number में belong कर रहा है ना तो इसका मतलब यह हुआ कि जो star है ठीक है हम क्या लिख दहें आप है अते star 2 आदारी संकिर्या है 2 आदारी संकिर्या है ठीक है एक अलग example लेके देखते है यह हमारे पास A कोई element है यह natural number में belong करता है B कोई element है यह B natural number में belong करता है और एक operation है star A और B के बीच में और वह इस तरीके से define किया हुआ है A minus B तो हमें यह बताना है कि star binary operation है या नहीं है अब देखे हम कैसे बताएंगे यहाँ पर element ले लीजे कुछ भी 20 belongs to N यहाँ पर ले लीजे 15 belongs to N दोनों बाद ठीक है जो 20 है वो भी natural number है और जो 15 है वो भी natural number है अब देखे हैं यहाँ पर operation लगाईए 20 star 15 20 star 15 equal to definition के according ही से open करो 20 minus 15 equal to कितना होगा 5 तो 5 बिलोंग करेगा किसमें? natural number में लेकिन हमेशा बिलोंग नहीं करेगा कैसे? आप इनको उलट दो एक बार जैसे माल लेजिए आपके पास यहाँ पे है 2 2 बिलोंग स्टू N और यहाँ पे आपके पास है 3 3 बिलोंग स्टू N अब आप करके देखे A स्टार B A का मतलब 2 स्टार B का मतलब कितना है? 3 यह है न A का मतलब क्या है? 2 B का मतलब कितना है? 3 तो 2 स्टार 3 का मतलब क्या है? 2 माइनस 3 2 माइनस 3 जैसे A माइनस B है तो 2 माइनस 3 कितना होगा? माइनस 1 और minus 1 natural number में belong करेगा या नहीं करेगा तो ये वाला minus 1 जो है वो natural number में belong नहीं करेगा अगर belong नहीं करेगा तो हम क्या बोल देंगे star binary operation नहीं है star एक दुई आधारी संकिल्या नहीं है इस चीज़ का में ध्यान रखना है अब देखो कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि जो a star b है वो a plus b के ही equal होगा क्या या जो a star b है वो a minus b के ही equal होगा क्या या ये formula है क्या नहीं ये कुछ भी नहीं है ये आपको स्रिब relation मिलेगा a और b के बीच में आपको कुछ ध्यान नहीं रखना है जो relation मिलेगा उसके according आपको काम करना है जैसे अगर आपको formula ये दिया हुआ है a star b equal to 2 की power a b suppose अगर a star b equal to 2 की power a b आपको दिया हुआ है और साथ ही साथ ये भी बता दिया कि a और b क्या है natural number a और b क्या है natural number तो ये बताइए 2 star 3 का मतलब क्या होगा ठीक है समझो उसको दियान से आपको कोई formula दिया हुआ है क्या formula आपके पास है a star b equal to 2 की power a b ये वाला आपके पास एक formula है और आपसे value पूछी जारी है कि 2 star 3 की value बता दो तो a की जंगा पे क्या है 2 b की जंगा पे क्या है 3 तो 2 की power कितना होगा 6 होगा तो ये 2 star 3 का आंसर होगा अब हमें दिमाग इसमें ने लगाना है कि a star b equal to 2 की power a b कहां से आया कहीं से दी आया हो उसकी problem नहीं है हमें क्या करना है जो भी हमें formula दिया हुआ है उसमें हमें value put करके देखनी है बात के लिया रहना इसने यहाँ पर शुरुवात में बता दिया होगा अगर कि A star B equal to 2 की power A B है और इस star क्या है द्वी आदारी संकिरिया है तब हम इसकी value easily find कर सकते हैं बात के लिया रहना देखिया हमारे पास यह कोई set है इस set के अंदर कितने element है तीन एक क्रोश है हम आसानी से निकाल सकते हैं एक ही हमें A में ही क्रोश करनी है 1 1 1 2 1 3 अब 2 से करो 2 1 2 2 2 3 अब 3 की करो 3 1 3 2 3 3 ठीक है जैसे हमने relation को समझते time कार्डिजन प्रोड़क्ट की थी ठीक उसी तरीके से आपको कार्डिजन प्रोड़क्ट इनकी कर लेनी है A set हमारे पास है उस set के अंदर तीन element है तो A क्रोश A के अंदर कितने element होंगे 9 element होंगे 3 क्रोश 3 ठीक है अब देखो इसकी परिभासा समझ लेते हैं पहले हम परिभासा क्या है इसकी definition क्या है किसी समुच्चे A में द्वी आदारी संकिरिया इस्टार एक फलन इस्टार एक फलन इस्टार सच देट A क्रोश A to A है फिक है इसको ध्यान से समझ लेना ठीक है आसान definition है लेकिन थोड़ा दिमाग लगा के समझ उसको हम क्या पढ़ रहे हैं द्वी आदारी संकिरिया कि द्वी आदारी संकिरिया किसे कहते हैं किसी समुच्चे A में हमारे पास कोई समुच्चे है इस समुच्चे A में द्वी आधारी संकिरिया star हमारे पास कोई binary operation है star वो एक फलन star such that a cross a to a है मतलब सबसे important बात यह है कि star क्या है आपे एक function है star क्या है आपे एक function तो जो द्वी आधारी संकिरिया है वो एक फलन होती है अब फलन किस से किस में होगी मान लीजिए हमारे पास कोई set a है तो द्वी आधारी संकिरिया किस से किस में होगी a cross a के set से a में होगी पहले वाले को क्या बोलते है हम domain और दूसरे वाले को क्या बोलते है co domain तो आप इस चीज़ को देखिए जो a cross a है यह किसका काम करेगा यह domain का काम करेगा और जो यह वाल संकिरिया एक फलन है a cross a के set से लेके a में बात के लिए रो गई चले अगला टोपिक समझ लेते हैं संकिरिया सारनी अब देखिए संकिरिया सारनी में हम क्या करेंगे एक set की help लेंगे सपोज ही हमारे पास कोई set है a इसके अंदर element है 12345 ठीक है यह हमारे पास कोई set है और संक संकिरिया सारनी देखो हम कैसे बनाएंगे आपको इस तरह से बना लेनी है यहां पर आपको क्या करना है कोई operation लिखना है operation वो जो दो संख्याओ के बीच चलेगा जैसे हम यहां पर लिख लेते हैं a star b equal to अधिक्तम अधिक्तम a b ठीक है ना a star b equal to अधिक्तम a b मतलब अगर हमने कोई दो element लिए तो उन दो element में से जो भी बड़ा होगा वो ले लेंगे हम जैसे अगर हम बात करते हैं 2 star 3 की तो 2 star 3 का मतलब क्या है 3 है इसके according जैसा मालो हमने ले लिया 5 star 2 जैसे हमने क्या ले लिया 5 star 2 तो 5 star 2 का मतलब क्या होगा 5 होगा इसके according जैसा हमने ये binary operation लिया है उसके according तो अब समझ लेजिए कि संकीरिया सार्मी कैसे बनेगी सबसे पहले यहां पर operation लिख दीजिए जो भी है आपके पास binary operation हमने इस्टार माना है तो इस्टार लिख लेंगे अब 1,2,3,4,5 element है ना 1,2,3,4,5 यह सारे element horizontal लिख दीजिए फिर vertical 1,2,3,4,5 ठीक है 5 element इस तरीके से लिख दिए हमने और 5 element इस तरीके से अब यह देखे 1 और 1 में maximum कितना है 1 है फिर 1 और 2 में maximum क्या है 2 फिर 1 और 3 में maximum क्या है 3 1 और 4 में maximum क्या है 4 1 और 5 में maximum क्या है 5 फिर 2 और 1 में maximum क्या है 2 2 और 2 में maximum 2 2 और 3 में maximum क्या है 3 2 और 4 में maximum क्या है 4 2 और 5 में maximum क्या है 5 3 और 1 में maximum क्या है 3 3 और 2 में maximum क्या है 3 3 और 3 में maximum क्या है 3 3 और 4 में maximum क्या है 4 3 और 5 में maximum क्या है 5 अब 4 को देखो 4 1 में क्या maximum है 4 4 2 में क्या maximum है 4 4 3 में क्या maximum है 4 4 4 में क्या maximum है 4 और 4 5 में क्या maximum है 5 फिर 5 1 में maximum क्या है 5 5 2 में maximum क्या है 5 5 3 में क्या maximum है 5 5 4 में क्या maximum है 5 और 5 5 में क्या maximum है 5 ठीक है इस तरीके से आपको क्या कर लेना है संकिर्यासारणी बना लेनी है देखो ये तो क्या है संकिर्यासारणी के element है इनको तो क्या बोलेंगे हम element और ये संकिर्यासारणी में क्या हुई entry हुई इनको हम क्या बोलेंगे redeem entry आई बास समझ में अब इनी पर आदारित हम जो बाकिकी हमारी प्रोपर्टीज है हम उन्हें पढ़ने वाले है तो अभी तक कि हमने क्या टुपी किलियर किये है द्विया आदारी संकिर्या क्या होती है पिर हमने संकिर्या सार्मी में कमप्लीट की अब हम ये दो रूल पढ़ने वाले हैं एक करम विनिमेनियम और एक साचरियनियम ठीक है अब देखिए उनको ध्यान से देखो करम विनिमेनियम क्या होता है जैसे 2 star 3 है 2 star 3 आप 2 star 3 की value देखो 2 star 3 देखो इससे तो इधर की तरफ चलो और उससे इस साइड की तरफ चलो तो 2 स्टार 3 का मतलब कितना है यहाँ पे 3 अब 3 स्टार 2 निकाल के देखो 3 स्टार 2 तो इधर से तो 3 पे चलो और उपर से 2 से चलो तो यह element मिला है न हमें तो 3 स्टार 2 का मतलब क्या होगा 3 होगा बात समझ माई तो हम क्या लिखेंगे यहाँ 2 स्टार 3 इक्वल है किसके 3 स्टार 2 के ठीक है आप कोई साथ भी element लेके देख सकते है जैसे कि 4 स्टार 5 4 देखो इधर से चलो ठीक है ऐसे करके और 5 उपर से चलो तो इस पे कट हुआ न तो 4 स्टार 5 का मतलब है 5 अब 5 स्टार 4 ले सकते हो 5 स्टार 4 एकदम उल्टा लेना है हमें तो 5 से चलो और फिर स्टार 4 फिर 4 से तो यहाँ पर कटेगा अब की बार तो 5 ठीक है अब आप देख सकते है जो 4 स्टार 5 है वो किसके इक्वल है 5 स्टार 4 के अगर A स्टार B ठीक है ना पहले वाले अलिमेंट को क्या माल लो A और दूसरे वाले अलिमेंट को क्या माल लो B अगर A स्टार B B स्टार A के एकवल है ठीक है अगर A स्टार B B स्टार A के एकवल है तब हम क्या बोल देंगे A star करम वीनी में है A star क्या होगा हमाँ पर करम वीनी में बात समझ में आ रही है आपको ध्यान क्या रखना है आपको ध्यान ये रखना है कि अगर A star B B star A के एक वल है तब वो क्या होगा करम वीनी में नियम होगा जैसे हमने क्या किया था पहले 2 star 3 की value निकाली थी तो 2 star 3 हमें कितना मिला था 3 फिर हमने 3 star 2 निकाला वो भी हमें क्या मिला 3 तो यहाँ पर A star B B star A के equal है 2 star 3 equal to 3 star 2 इसका मतलब जो star है जो star है वो क्या है commutative है commutative star क्या होगा है यहाँ पर commutative star यहाँ पर करम मीनी में नियम को follow करेगा बात के लिए चलिए अब समझ लेते हैं साचरिय नियम क्या है देखिए इसमें हमें एक चीज का और ध्यान रखना पड़ेगा देखो जो करम मीनी में नियम है उसके लिए सिर्फ दो element की जरुत पड़ेगी लेकिन हमें अगर चेक करना है कि associative है या नहीं है मतलब साचरिय है या नहीं है तो हमें तीन element की जरुत पड़ेगी कैसे? यदी यदी आपको इस तरीके से बताना है चलिए देखते हैं कैसे यहाँ पर 2, 3, 5 ले लो 2, 3, 5 इक्वल टू 2, 3, 5 ठीक है? यहाँ पर पहले इन दो नंबर की बीच में स्टार लगा है और यहाँ पर बादवाली दो नंबर के बीच में स्टार लगा है 2 स्टार 3 का मतलब क्या है? 3 बहुँ दो नंबर की बीच में ओपरेशन किसको सो कर रहा है? मैक्सिमम नंबर को यही तो लिखा है हमने यहाँ पर A स्टार B एक्वल टू अधिक्ता में A B का तो 2 और 3 में से ज़्यादा कौन सा है? 3 अब इस्टार 5 लिख लो सेम अब यहाँ पर आओ 2 स्टार देखो 3 स्टार 5 में से कौन सा मैक्सिमम है? 5 तो आप इसको 5 लिख लो इसकी ज़्याँ पर अब देखो 3 स्टार 5 की ज़्याँ पर हम क्या लिख सकते है? 5 3 और 5 में मैक्सिममम क्या है? 5 है अब देखें यहाँ पर 2 star 5 का मतलब क्या है 5 ठीक है तो अगर A star B star C A star B star C के एक वाल आता है तब हम बोल सकते हैं वहाँ पर कि star क्या है साचरिय है star क्या होगा यहाँ पर साचरिय होगा star associative होगा बात किलियर है अब हम क्या पढ़ेंगे तत्समक अव्याव और परतिलों अव्याव हम अना अपनी तरफ से कोई भी एक binary operation लेट कर लेते है सपोज हमारे पास A star B equal to क्या है A B upon 2 है ठेगा ना A star B equal to हमारे पास क्या है A B upon 2 हमें क्या निकालना है तत्समक अव्याव जिसको क्या बोल देंगे हम identity element अब देखिए identity element हम कैसे निकाल लेंगे हम यहाँ पर लिखेंगे यदि यदि small e identity element है यदि small e identity element है तब identity element वो होता है जिसको operate करने पर कोई फर्ग ना पढ़ता हो ठीक है दोबारा सुनो बात को identity element वो होता है जिसको operate करने पर या जिसका किसी के साथ operation करने पर कोई फर्ग ना पढ़ता हो देखिए कैसे हमने क्या लिखा है यदि e identity element है तब a star e equal to क्या आना चाहिए A A star E equal to क्या आना चाहिए A ये E कोई element है इस E element को ही हम identity element बोल देंगे अगर इसका किसी के भी साथ operation होने के बाद उस element पे कोई फरक न पड़तो वोई element आ जाता हो उसको हम क्या बोल देंगे फिर identity element बोल देंगे तो आपको ध्यान से समझना है है अपनी तरब से कुछ भी formula आप ले सकते हो A star B equal to A B upon 2 है हमें इस formula के according identity element निकालना है देखे हम कैसे निकालेंगे A star E equal to क्या हो जाएगा A की जंगा पर तो A ही है लेकिन B की जंगा पर क्या रख दिया हमने E तो हम B को E मान के चलेंगे अब देखे कैसे A star B दोनों की multiply के half से open हो रहा है तो दोनों की multiply कर दो A E upon 2 ठीक है ध्यान से समझो इसको A star B मान के चलो तो A B upon 2 equal to A है तो A ही रहने दो अब A से A कैंस ही कर लो वन टाइम तो E upon 2 equal to क्या बचेगा 1 बचेगा अब जो 2 divide में है ना इसको multiply में भेज दो तो E equal to कितना होगा 2 ठीक है तो identity element यहाँ पर क्या है 2 है तो इस तरीके से हम आसानी से identity element निकाल सकते है यह तो हमारा topic complete हुआ तत्समक अव्यवगा अब देखो परतिलोम अव्यवग कैसे होगा जदी जदी A star B equal to E है तब B को B को A का परतिलोम कहते है ठीक है ना ध्यान से समझे अशे बात को जदी A star B equal to क्या है E तब B को A का परतिलोम कहते है देखे कैसे A star B equal to क्या लेके चलो E लेके चलो अब A star B दो नमबर के बीच में star कैसे open हो रहा है A B upon 2 से तो यहाँ पर कर दो A B upon 2 equal to देखो जो E है ना E इसकी जहाँ पर क्या लेकेंगे हम identity element 2 इस 2 को उधर बेज़ दो तो A B equal to कितना होगा 4 यह A multiply में है A को बेज़ दो divide में तो B equal to क्या होगा 4 upon A B equal to क्या होगा 4 upon A तो मतलब देखो हमने शुरुवाच में क्या लिखा था कि यदि A star B equal to E है तब B को A का परतिलोम कहते है B को A का परतिलोम या ऐसे भी कह सकते हो A को B का परतिलोम A और B मतलब वापस में एक दूसरे के inverse है अब देखो B की value हमने 4 upon A निकाल दी मतलब A का inverse 4 upon A है इस बात को हम प्रूफ भी कर सकते है कि A का inverse 4 upon A है या नहीं है देखे कैसे अगर A का inverse 4 upon A है तब A को 4 upon A के साथ operate करने के बाद identity element आना चाहिए A star B अब B की जगा पर क्या लिखेंगे हम 4 upon A ठीक है A star B A star B B क्या है A का inverse है अब देखेंगे ये पहला element ये दूसरा element पहले और दूसरा element के बीच में operation लगाने पर identity मिलता है या नहीं मिलता हम वो चेक करेंगे अब देखो ये पहला element ये दूसरा element दोनों के बीच में operation लगा दिया हमने तो देखो कैसे open होगा दोनों की multiply और upon में 2 है ना तो A multiply 4 upon A हो गया A B अब upon क्या लिखो 2 अब देखो A से A cancel कर दो उपर क्या बचेगा 4 नीचे क्या बचेगा 2 तो 2 time cancel कर दो तो क्या बचेगा 2 अब 2 क्या था हमारा 2 था identity element तो इसको हम E लिख सकते है अब आप ये देखिए ये पहला element ये दूसरा element दो number के बीच में हमने operation लगाया और हमें क्या मिला identity इसका मतलब पहले वाला दूसरे का inverse है और दूसरे वाला पहले का inverse है तो इस तरीके से हम परतिलोम अगयो भी निकाल सकते है ठीक है तो प्यारे बच्चो ये topic आपको और अच्छे से तब समझ में आ जाएगा जब हम exercise के questions को step by step soul करते होई चलेंगे आज की class में बस इतना ही करते हैं अब आगे हम पढ़ेंगे exercise 1.4 तब तक study करते रहिए और जो भी problem आती है मेरे साथ discuss कीजिए आज की class को attend करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद Thank you very much